श्री लोकेश जी, स्पिरिचुअलिटी और रिलेशनशिप अगर एक मोटे तौर पर कहा जाए, किस तरह से इनकी हेल्प कर सकती है?
हम्म, बड़ा अच्छा प्रश्न है। अगर अध्यात्म का जीवन में अवतरण होगा तो उसका पहला असर जीवन में ये होगा कि हमारी पॉजिटिव थिंकिंग बनेगी, विधायक चिंतन होगा, सकारात्मक चिंतन होगा।
बेशक। जी।
और मैं समझता हूँ जितने लड़ाई झगड़े हैं वो है हमारे नकारात्मक चिंतन के कारण से होते हैं।
बेशक।
तो जीवन का अगर हमारा नज़रिया ही बदल जाए, दृष्टि ही बदल जाए, पॉजिटिव थिंकिंग हो जाए, जैसे इन्होंने कहा पति पत्नी का, एक पत्नी को बड़ा गुस्सा आया और गुस्से में उसने पति को जानवर कह दिया, तो पति मुस्कुराने लगा।
जी। झगड़ा रहता हमेशा। बिल्कुल।
पत्नी ने फिर और अधिक गुस्सा आया, कहा तुम्हें पता है मैंने क्या कहा? उसने कहा कि मैं इतने वर्षों से जिस शब्द के लिए तरस रहा था वही तो कहा। बोले क्या कहा है मैंने? मैंने जानवर कहा है। तो बोले ठीक ही तो कहा है, तू मेरी जान है और मैं तेरा वर हूँ।
<laughs> क्या बात है।
अब इस प्रकार का जब विधायक चिंतन होता है, पॉजिटिव नजरिया होता है, तो जीवन का रथ आसानी से आगे बढ़ता है।
जी।
मैं ऐसा तो नहीं कह सकता कि जीवन के अंदर, क्योंकि हमारा सोचने का नज़रिया अलग है, हमारे अलग-अलग विचार हैं, अलग-अलग रुचि है, अलग-अलग चिंतन है।
जी। जी। जी।
मनुष्य मशीन का प्रोडक्शन नहीं है, किंतु उसके बावजूद एक दूसरे के विचारों का अगर हम सम्मान करना सीख सकें, एक दूसरों के अस्तित्व को स्वीकार करना सीख सकें, और ये अध्यात्म से ही शुरू होता है।
बेशक। जी। सीख सकें।
इसलिए निश्चित रूप से वास्तव में अगर अध्यात्म का जीवन में अवतरण हो तो उनके लिए ये सहायक बन सकता है।
जी।